इस कारिक्रम के पुने आरजक हैं कल्यान आलोचना में अगले कर्म की गाथा में गाथा नमर बारा मिलान करें महु मज्य मंस जुवा पवदी वसनाई सत्य भे आईं सत्य भे आईं नीमो नकयम चतेशिम् मिच्छा में दुक्डम हुज्य महु मज्य मंस जुवा पवदी वसनाई सत्य भे आईं नीमो नकयम चतेशिम् मिच्छा में दुक्डम हुज्य मधु मांस मद्य द्यूत प्रविर्तीनी व्यसनाई सत्य भे आईं क्या बात कही बहुत अच्छी बात कही देखो एक एक शब्द कर समझो मज्य महु मद्य मधु मद्य और मधु मद्य यानि शराब मधु यानि शहद शराब और शहद क्या मद्य कर्थ क्या मादक पदार्थ शराब नशीला पदार्थ मधु शहद मधु मख्यों का उच्छिष्ट मंस जुगा पविदी मांस जुगा आदी जुगा भी जुड़ गिया मंस भी जुड़ गिया बसनाई व्यसनों के सत्वेयाई साथ भेद हैं तेसिम उनका नीमो नकयम चव नियम यदि मैंने नहीं किया तो इन साथ व्यसनों का अगर हमने नियम नहीं किया नियम नहीं किया का मतलब अगर हमने इनका त्याग नहीं किया साथ व्यशनों का अगर हमने त्याग नहीं किया तो मेरे दुश्कृत पाप मित्या हो बें त्याग की प्रेरणा इसमें दी जा रही है किस की प्रेरणा दी जा रही है सबती व्यशनों के व्यसन किसे कहते है जो जीव को बार-बार परेशान करते है क्या जो जीव को बार-बार परेशान करते है हाँ बार-बार कष्ट की ओर परेड़ित करते है वो व्यशन कहलाते है व्यसन की परिवासा अथवा जो पुर्स को कल्यान मार्गे से वरिष्ट करते हैं अकल्यान में लगाते हैं अनीती में लगाते हैं कुमार्गे में लगाते हैं वो व्यशन है सन मार्गे से भटकाते हैं बुरे मार्गे में ले जाते हैं वो व्यशन जो पुरश को कल्यान मारगे से भिर्ष्ट करते हैं उसे व्यसन कहते हैं व्यसन सात हैं नाम आये हुए हैं भावार समेलान करो मद्य मधू मांस जुवा बेश्य गमन शिकार और परिस्तरी सेबन यह सात व्यसन है इन व्यसनों के त्याग का यदि कदाचित मैंने नियम ना किया हो क्या भावन अभा रहा है कि अगर इनकी विशनों के त्याग का मैंने नियम ना किया हो और नियम ना करने से जो पाप लगा तो भगवन वह मेरे पाप मिथ्या हो बें मिथ्या हो बें मिथ्या हो बें नियम करना पड़ता है आप खाओ या मत खाओ आप पियो या मत पियो अगर आपने त्याग ने किया तो बिना खाए पिये भी आपको पाप का आसरो हो रहा है देखो कितनी बात बड़ी बात है आपने त्याग ने किया तो आपको पाप का आसरो नहीं हमने तो खाया ही नहीं हम तो पीते ही नहीं पीते नहीं तो त्याग कहा है त्याग का नहीं हम कहा लिया त्याग का बड़ा फरक होता है ना उपियो करो या ना करो अगर तुमने संकल पर पूर वक्त त्याग नहीं किया तो आपका रास्ता खुला रहता है अभी जरूर पढ़ेगी हमारा त्याग थोड़ी है हमारा त्याग थोड़ी है और उसी के पाबंदी के लिए नियम ले लो बैंक में पैसा रख दिया अब डीकी नहीं अब बैंक वाला ऐसी रखेगा भी यह कभी भी आसकता कल भी आसकता परसों भी आसकता जब आएगा तब वापस करना पड़ेगा वो उसका उपयोग नहीं करेगा उपयोग नहीं करेगा तो भी आसकता देगा सामाने से देगा समझ लो हाँ और बल्कि उल्टा और लगेगा तुमको तुमने रखा है और एबडी नहीं किये तो दो या फिर सामान ने सिल बे आज मिलेगा तुमको क्योंकि फिक्स नहीं किया फिक्स नहीं किया तो सामान ने सामान ने बे आज मिलेगा और आपने FD कर दिए, एक साल नहीं लेंगे, दो साल नहीं लेंगे, तीन साल नहीं लेंगे, वो उठा करके पैसे ट्रांसपर कर देगा, किसी काम में लगा देगा, फिर तुमको ब्याज देगा, तो अगर तुमने FD कर दी, तो तुमको ब्याज जादा मिल रहा, मिलेगा, और FD नहीं की तो सामान ने भी आज मिलेगा ऐसे ही अगर आपने अभक्ष बस्तू का उप्योग नहीं किया तो सामान ने से पुन्न लगेगा क्योंकि आपने उप्योग नहीं किया और अगर उप्योग ना करते हुए आपने त्याग का संकल पे ले लिया तो फिर क्या है हाँ अभी तो नहीं कर रहे हैं आगे भी इसका उप्योग नहीं करेंगे हम तो यहां तक कहते हैं कि अरे वहीं से छोड़ना शुरू करो जिसका उपयोग नहीं करते जिस बस्तू का तुम उपयोग नहीं करते हो वहीं से त्याक शुरू करो आपको त्याक का संसकार तो आएगा और धीरे धीरे फिर उस बस्तू का भी त्याक कर दोगे जिसकी आवश्रक्ता पढ़ती उस पर भी नहीं अंतरन करोगे उपवास नहीं कर सकते मत करो एक आसन नहीं कर सकते मत करो भोजन कर लिया तुम नहां भोजन कर लिया अच्छे से कर लिया अच्छे से कर लिया अपने अ आफिक भोजन के लिए दो-तिन घंटे नहीं चल सकता क्या है बोलो ना है सही वात है कि नहीं है अब नुई नुई हम नहीं करते अरे भाई मन की द्रणता से संकल्प पल जाते हैं और मन कम जो रहो तो अब भी भोजन करके उठे हो भरा पेट है बजार में कोई नया पुराना दोस्त मिल गया भीया बहुत दिन बाद में ले आओ चाय पानी नास्ता कर लो नहीं हम तो अब भी भर पेट बढ़िया सब अच्छे करके आ रहे अरे करतो लो फिर खाने बैठ गए अब बताओ यह क्या है एक क्या है संकल्प होता तो क्या जरूरत ही नहीं और संकल्प नह है तो जरूरत नहीं तो भी खाने पीने बैठ गए ऐसे ही अवक्ष बस्तूओं में जिस चीज का उपयोग नहीं करते शराब नहीं पीते हो अब भी नहीं पीते हैं आंगे भी नहीं पीएंगे संकल्प पूरवक हमारा त्याग अब चाहे कुछ भी हो जाए अरे पानी का त्याग करा रहे हो तो तुम जीने मरने की बात सोचो सराब का कोई त्याग कर दे तो जीने मरने की बात होगी क्या पीने वाला फिर मरने की सोचे पीने वाला भले ही मरने की सोचे सराब का त्याग करने वाले को क्या कारण है उसको दूद मिल रहा पानी मिल रहा सबजी मिल रइफल मिल रहे ख़तम काम शराब है शहद है अब शहद ऐसे थोड़ी मिलती है कहा से मिलती शहद अरे मदुमक्यां अनगिन गिनती नहीं कर सकते उड़ने वाली तो दिखती है जो उड़ने पा रही जो उनके अंदर बिलों में भरी है किलविल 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 इतने जीव कर रहे है अनन्ता अनन्त वो सारे के सारे जीव वहीं जनम ले रहे वहीं पर मरन कर रहे ये हो रहा वो हो रहा और आदमी उस शहद को पाने के लिए चत्ते जला देते हैं या मक्यों को उडाते हैं फिर उनका रस निकालते हैं कितने जीव, असंख्यातों जीव उसमें मरते रहते हैं उस शहद का उपयोग करते हैं भीया, शेहद का उपयोग मत करो अगर दवाई में कुछ लैना है तो सक्कर की चासनी बना लो और क्या सक्कर की चासनी बना के ले लो फायदा हो जाएगा सब ठीक हो जाए जीव दया से अपने आप तुम को फायदा हो जाएगा ऐसे ये शहद शराब मांस जीवों को मानना पड़ता है जीवों की हिंसा करना पड़ती है कोई भी जीव मरना नहीं चाहता है और ऐसे जीवों को मार कर के जो किया जाता साक्षा जीवों को मारना तो बहुत बड़ा पाप है अगर उनका आकार प्रकार बना कर के भी किसी ने हिंसा की जीव का आकार बना करके भी लकड़ी का आटे का या फलो सबजीयों में आकार बना करके भी अगर तुमने हिंसा की तो तुमको महाँ पाप आटे के मुर्गे की कहानी जानते हो कितना बड़ा पाप, कितना बड़ा दोस लगता है अब आज कल देखो ऐसी मिठाईया बनने लगी है उनमें आकार कोई बना देते हैं जीवों के आकार बना देते हैं कोई मचली बना देते हैं कोई और बना देते हैं मेंडग बना देते हैं है मिठाई पर आकार उनने जीवों का बना दिया अब बच्चे या ना समझ लोग क्या है अब वो खातो रहे मिठाई लेकिन आकार क्या देख रहा गड़ी या घुला बनते थे पुराने समय गड़ी या घुला मेलों में बिकते थे सक्कर के गड़ी या घुला आप उसमें क्या है सकर के कहीं ये बना रहे कहीं वो बना रहे, बैल बना दिया, गाय बना दिया, सकर के घोड़ा बना दिया, अब खातो रहो सकर लेकिन आकार क्या है? ऐसी कई मिठाई या कई चीजें बजार में बन रही हैं जिन में आकार जीव जन्तूंगों का है और उन जीव जन्तूंगों के आकार को यदि तुमने खाया तो मन तुमारा क्या होता है बच्चे देखो अब मोबायल पर अपने कोई ना कोई गेम खेलते रहते हैं अब आतंकबादी किसी को बना दिया अब मार रहे हैं फिर इसको प्लैन को उड़ा दिया ये कर दियो मतलब हिंसा की भावना मारू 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 तुम खेल खेल रहे हो लेकिन तुमारे खेल में मारने का भावा रहा है हिंसा का भावा रहा है यह संसकार भी ठीक नहीं है क्या किसी को मारने का संसकार ठीक नहीं है फिरी फायर क्या कहते हैं फिरी फायर यही है ना फिरी फायर ही नाम है ना अब बताओ फिरी फायर ऐसे ऐसे हैं मारो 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 अरे क्या है विया क्या मारो पुतले जलाते हैं क्या जलाते हैं पुतले जलाते हैं अब पुतले जलाने में भाव ना तुमारी ब्रोद की भले हो ब्रोद पर गट करने की लेकिन आकार बना करके जलाया तो उसके जलाने का दोस्त भाव तो किया तुमने उस आदमी को तो तुमने भावों से मार दिया वो मरा हो या ना हो जो बिरोद सुरूप पुतले देहन होते हैं अब सही का आदमी नहीं मार पा रहे तुम तो उसके पुतला बना करके मार रहे बताओ सही का मारे तो सजा हो जाए अब पुतले को जलाएं तो कुछ नहीं है लेकिन भावों में तो दोस है धरम तो कहता है कि ऐसे भाव भी नहीं करना जिसमें किसी जीव को जलाने मारने की बात हो आदी आदी इस तरह से खान पान से लेकर के उठने बैठने में रहन सहन में जहां भी हिंसा का भाव आता है वो अधर में हमारे लिए ठीक नहीं है जुगा खेलना अब जुगा खेलना लगे हैं बैठे हैं तास पत्ति लिए हैं इनका हमारे पास है हमारा उनके पास जा ये जा रहा वो जा रहा और जो पूरा का पूरा अपना पैसा गमा देता है उसके परिणाम देखो कैसे होते है और परिवार में आजिव का हो या ना हो पैसा हो या ना हो जुआ की लत लग गई तो घर से खींच खींच करके जो भी मिलता है अरे छोटी मोटी सौने चांदी की सामगरी भी रखी रहती है निकालता है बेच देता है जुआ के लोब में लगा रहता है लोब में जुआ खेलता रहता है और पाप में सब चला जाता है बचसता ही नहीं है इस तरह से जुगा, मान, समद, बेश्यागमन, बेश्याओं का कोई धरम थोड़ी है, पैसा के लिए रहती है ऐसे बेश्याओं के पास जाना कई प्रकार की बीमारियां हो जाती है बीमारियों से गर्शे तो सिकार जंगलों में जानवरों के पीछे लगना उनको दोडाना उनके लिए घायल करना मारना आदी आदी मनोरंजन के लिए खेल प्रदर्शन होते हैं उनमें जीवों की हिंसा होती है जीवगात होता है सब शिकार चोरी अब चोरी दूसरे ने महनत करके एकटा करके रखा भाईया साब चले रस्तास्ता नकाला वो बस्ता बांदा और बाहर हो गए चोरी परिस्त्री शेवन ये साथ महाँ पाप रूप व्यशन है व्यशन जो कष्ट देते हैं कल्यान के मारगे से भटकाते हैं बुद्धिमान पुरुष को इन सब का त्याग करना चाहिए बुद्धिमान व्यक्ति कौन है जो व्यशनों से दूर होता है अरे बड़े बड़े राजा भी व्यशनों में लग जाते तो पंड़ो जुए खेले परेशानी सब के सामने है अनेक अनेक कथाएं आती है एक एक व्यशन में अगर कोई लग गया कोई सिकार में कोई मांस में कोई इस में कोई उस में कोई जुगा में सब परिवार बरबाद होता है परेशानी ओपर परेशानी आती है इस तरह से इन सब के त्याग होना चाहिए दोहा देखो मिलान करो सभी जन और पड़ें मिल करके मद्द मांस आदिक व्यशन के जो भेद हैं साथ यदी न त्यागे तो प्रभो मिथ्या हो मम पाप मद्द मांस आदिक व्यशन के जो भेद हैं साथ यदी न त्यागे तो प्रभो मिथ्या हो मम पाप अगर इन सब दिवशनों का त्याग नहीं कर पाए हो तो भगवन वो है मेरे सारे पाप मिठ्या होबें मिठ्या होबें मिठ्या होबें और भाउना भाता है आलोचना पाठ के रूप में भाउना भाता है क्या भाउना भाता है कि मैं सनमार्ग में निरंतर लगा रहूं सनमार्ग में निरंतर लगा रहूं अहिंसा का न्याय नीती का मार्ग मुझे निरंतर मिलता रहे ऐसी भावना भाता है अच्छे कारियों को करता है अच्छे कारी करने वालों को प्रोसाहित करता है जीवों पर दया करता है अहिंसा का पालिन करता है खान पान में शुद्धी रखता है आचार बिचार में प्रामानिकता और पवित्रता रखता है ये सब एक बहुत अच्छे गरस्त को सद गरस्त बनाने के माध्यम है इसमें जैन अजैन का कोई भेद नहीं है ये तो बुराइन्या है बुराइन जिसके साथ लगेगी उसको परिशानी खड़ी होगी और बुराइन्यों से जो बचेगा उसका जीवन भला होगा बुराइन्यों से बचना है और अच्छाइन्यों से अपने जीवन को जोड़ना है यही धर्म का मार्ग और कल्यान का मार्ग है और ऐसे ही कल्यान के मार्ग को पाने के लिए कल्यान आलोचना लिखी गई है रहे और कल्यान के मार्ग को पाने के लिए आप अपनी आत्मा की आलोचना नरंतर करते रहो इसी शुभावना से बिराम देता हुआ इस कारिक्रम के पुने आर्जक थे एवं समस्त मोधी परिवार कटनी मध्यप्रदेश फर्म सुरेंद्र स्टेशनेरी मार्ड कटनी मध्यप्रदेश मोधी इंटरप्राइजस कटनी मध्यप्रदेश